Welcome to worldgyan. तो Angular और React के बारे में और अधिक जानने का प्रयास करेंगे। बहुत सारे लोगों को ये डाउट होता है कि कौन सा fast है, React fast है या Angular fast है। तो जो वर्चुअल DOM का कंसेप्ट React में है वो काफ़ी ज़्यादा fast बनाता है React को, बट जो न्यूअर वर्जन जो है Angular का वो काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज्ड है और वो जो है डेफिनेटली वो fast है। और ये आप पर भी डिपेंड करता है कि आप उसको fast कैसे बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आप लेजी लोडिंग का इस्तेमाल करते हैं फीचर मॉड्यूल के लिए, या फिर आप जो है प्री लोडिंग जैसा कंसेप्ट अगर यूज करते हैं अपने एप्लीकेशन में, तो डेफिनेटली लोडिंग टाइम को आप रिड्यूस कर सकते हैं और काफ़ी हद तक आप जो है अपने एंड से कोडिंग करके भी ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। तो डेफिनेटली कंपेयर करें React के तुलना में तो डेफिनेटली थोड़ा बहुत आपको स्लो नज़र आएगा, बट मे भी हो सकता है कि आने वाला वर्जन और भी ज़्यादा fast हो। बट एज आ बहुत सारे लोग ऐसे भी बोल रहे हैं, आप ट्यूटोरियल्स और ब्लॉग पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि Angular और React के कंपैरिजन में कि Angular का जो न्यूअर वर्जन है ना वो काफ़ी ज़्यादा fast है। तो डेफिनेटली इसमें कोई स्पीड में कोई ज़्यादा इशू देखने को नहीं मिलेगा Angular और React में। तो अब बात ये आता है कि जॉब रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कौन सा बेटर होगा आपके लिए, कौन सा सीखना चाहिए, Angular और React। तो डेफिनेटली जो React के प्रोजेक्ट्स हैं मार्केट में वो काफ़ी ज़्यादा हैं एज़ कंपेयर टू Angular, क्योंकि जितने भी स्मॉल और मीडियम लेवल के प्रोजेक्ट होते हैं वो सारे के सारे जो है React में बनाए जाते हैं। वो प्रीफरेबल चॉइस होता है किसी भी कंपनी के लिए, तो डेफिनेटली वहाँ पे आपको प्रोजेक्ट ज़्यादा मिलेगा। और ये काफ़ी ज़्यादा React काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर भी है, Angular के कंपैरिजन में React काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। जब आप गिटहब में जब स्टार वगैरह देखेंगे और वेबसाइट पर सर्च करेंगे तो डेफिनेटली आपको आइडिया होगा कि React जो है काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है as compare to Angular. Angular भी पॉपुलर है बट लर्निंग कर्व बहुत ही हाई है Angular के केस में। आपको एक एक चीज़ जानना पड़ेगा, टाइप स्क्रिप्ट समझना पड़ेगा, उसके एक एक फंक्शनलिटी को समझना पड़ेगा, जो कि बिगनर के लिए काफ़ी ज़्यादा मीन्स ये डिफ़िकल्ट हो जाता है। तो डेफिनेटली जो है लोग React की तरफ जाते हैं और ज़्यादा जो है React डेवलपर प्रोड्यूस हो रहे हैं। तो डेफिनेटली आप React में प्रोजेक्ट ज़्यादा है, लोग भी ज़्यादा हैं, तो थोड़ा बहुत कंपटीशन वहाँ पे देखने को मिलेगा। बट अगर कंपेयर करें Angular, तो Angular में बहुत कम लोग जो है एक्सपर्ट हैं, दैट्स वाई उनका थोड़ा डिमांड ज़्यादा है यू कैन से. और आपको जो कंपनी मिलेंगे, जो प्रोजेक्ट मिलेगा ना, वो एक बिग प्रोजेक्ट मिलेगा, बड़े एक इंटरप्राइज लेवल प्रोजेक्ट में काम करेंगे। तो ये एक एडवांटेज है अगर आप Angular में काम करना चाहते हैं तो।
ये आप पे डिपेंड करता है कि कौन सा आप चूज कीजिएगा, Angular और React डेफिनेटली, बट जो मैं फील करता हूँ उस वो मैं आपको बता रहा हूँ। अगर Angular में किसी भी तरह का प्रॉब्लम अगर हो रहा है, फेस कर रहे हैं, तो आप जो है मुझसे लाइव, मेरे लाइव क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें किसी भी तरह का जो जो भी डाउट अगर आपको आ रहा है वो जो है आप पूछ सकते हैं, क्लियर कर सकते हैं। और डेफिनेटली आपका जो लर्निंग प्रोसेस है, उसका टाइम है वो fast हो जाएगा। बहुत जल्द ही आप Angular में एक्सपर्ट बन सकते हैं। और हम जो आपको प्रोवाइड करेंगे मीन्स online classes में, डेफिनेटली वो जो है प्रैक्टिकली जो कंपनीज़ में एक बिग प्रोजेक्ट के लिए जो इस्तेमाल होता है उसके अप्रोच को ध्यान में रख के हम आपको बताएंगे। तो डेफिनेटली वो जो कॉमन फंक्शनैलिटी है बेसिकली जो हर Angular एप्लीकेशन में, फ्रंट एंड एप्लीकेशन में चाहिए होता है, जैसे बहुत सारे हैं, Authentication हो गया, पेजिनेशन हो गया, मॉडल हो गया, फीचर मॉडल का कैसे इस्तेमाल करेंगे और कैसे कोड को ऑप्टिमाइज्ड वे में हम कर सकते हैं, तो ये सारे चीज़ों को आपको जानने का मौका मिलेगा। तो डेफिनेटली आप लाइव क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। ये जो प्री रिकॉर्डेड वीडियो होते हैं यूडेमी, कोर्सेरा और बहुत अलग, बहुत जगह पे, बहुत सारे प्लेटफॉर्म पे, उसी के कॉस्ट में आपको हम प्रोवाइड करेंगे, जिसमें आपको रियल नॉलेज होगा, प्रैक्टिकल नॉलेज। क्योंकि थ्योरेटिकल नॉलेज में क्या होता है कि एक बार आप जो है सीखते हैं तो भूल जाते हैं, डेफिनेटली आपको याद नहीं रहेगा, प्रैक्टिस करना पड़ेगा। अगर आप एट द सेम टाइम अगर आप प्रैक्टिस करने जाएंगे तो आपको इशू का सामना करना पड़ेगा, जिससे आप एक जगह पे अटक जाएंगे और कुछ समय बाद जो है इधर उधर कोर्स वगैरह लेंगे, परचेस करेंगे, बट वो सब भी थ्योरेटिकल बेस होता है, थोड़ा बहुत प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट भी होता है, बट उसको करने जाने जब आप करेंगे तब आपको डिफ़िकल्टी का सामना करना पड़ेगा, उसमें एरर आएंगे, इश्यूज आएंगे, जो कि आपको डेफिनेटली इरिटेट करेगा और उसको आप छोड़ सकते हैं। और जो है आप जो भी एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजी है उस पर आइदर उस रहेंगे या फिर React की तरफ मूव कर जाएंगे। तो डेफिनेटली ये सब इशू होते हैं जो डेफिनेटली आपको किसी की गाइडेंस चाहिए तो मैं आपको वहाँ पे हेल्प कर सकता हूँ। तो ये सब चीज़ें हैं जो Angular और React में आप चूज कर सकते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा कि जॉब मार्केट के बारे में और कौन सा फास्टर है, कौन सा सीखना चाहिए। तो डेफिनेटली जो है और अगर आगे इसके बारे में और अधिक जानना चाहते हैं, किसी भी तरह का डाउट है तो आप डेफिनेटली कमेंट से भी पूछ सकते हैं, मैं अगले वीडियो में आकर बताऊंगा, क्योंकि मेरे दिमाग में वो सारा टॉपिक अभी नहीं आ रहा है कि कौन-कौन सा मुझे लेना चाहिए। तो डेफिनेटली अगर आप कमेंट करेंगे, क्वेश्चन पूछेंगे तो नेक्स्ट वीडियो में आपके आंसर दूंगा। तो मैं आशा करता हूँ कि आप समझ ही गए होंगे। फिर भी किसी प्रकार का डाउट है तो कमेंट कीजिए। वीडियो को subscribe करना मत भूलिए, क्योंकि ये डेफिनेटली जो है मोटिवेट करता है और भी अधिक वीडियो बनाने के लिए। So thank you, thank you for watching.